आपके पास कौन सी दिव्य शक्ति है जो मालामाल बनाएगी? दिल से चुनिए कोई एक रिंग। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं आप सब खुश होंगे, सेहतमंद होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। हमारी ईश्वर से आप सभी के लिए यही प्रार्थना है कि आपके जो भी सपने हैं, जो भी आप सोचते हैं, वो सब कुछ आपको मिल जाए, आपकी हर इच्छा पूरी हो जाए, ऐसी हमारी ईश्वर से हमेशा यह प्रार्थना होती है। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है आज का कि आपके साथ ऐसी कौन सी दिव्य शक्ति रहती है जो आपको माला माल बनाएगी। आपके सामने तीन रिंग हैं, आपको चुन लेना है। अपनी आंखें बंद करके अपने ईश्वर को याद करके उनसे प्रार्थना करनी कि इस वीडियो के माध्यम से आपको आपके सवालों के जवाब मिल जाएं और फिर गहरी लंबी सांस लेकर एक ऑप्शन चुन लेना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके, लाइक करके, शेयर करके हमें भी थोड़ा सा मोटिवेट कर दीजिए। अब अगर आपने चुना है फर्स्ट वाला ऑप्शन तो आपके लिए क्या कहते हैं टैरो कार्ड, आपके ऊपर कौन सी दिव्य शक्ति है? दोस्तों अभी टैरो कार्ड बता रहे हैं कि ये पितृ पक्ष चल रहा है। अपने पितरों को आप याद करके अपने बुरे समय को भी अच्छे समय में बदल सकते हैं। जी हाँ, कुछ ऐसी कृपा आपको मिल सकती है पितरों की, अपने पूर्वजों की, कि उनके आशीर्वाद से आपके जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाएंगे। आप यहाँ पर दिख रहा है कि महाकाल के बड़े भक्त हैं। जी हाँ, महादेव के भक्त हैं बहुत से लोग। और अगर आप महादेव के भक्त हैं तो पूजा पाठ करना शुरू कीजिए, उनकी पूजा कीजिए। कुछ नेगेटिविटी अगर आपको ऐसी महसूस होती है आपके घर में तो आप मंदिर जाना शुरू कीजिए, आपका मन भी शांत होगा और महादेव भोलेनाथ हैं, बहुत जल्दी मान जाते हैं। जी हाँ, उनकी जो भी पूरी श्रद्धा भक्ति से पूजा पाठ करता है उनका हर इच्छा वो पूरी करने में बिल्कुल भी देर नहीं करते हैं। तो महादेव के अगर आप भक्त हैं तो बहुत अच्छा है। गाय को रोटी और कुत्ते को रोटी भी ज़रूर खिलाएं। पितृपक्ष में आपको आपका गुड लक मिल सकता है। जी हाँ, आपके ऊपर कुछ इस तरह से पितरों का आशीर्वाद, आपके पूर्वजों का आशीर्वाद आपके ऊपर बनेगा कि आप माला माल हो जाएंगे। तो आपको बस यही ध्यान रखना है कि इस समय में जो भी उनकी तिथि पड़ती है उसमें आप दान पुण्य करें, जितना भी संभव हो सके श्राद्ध करें और साउथ की दिशा में, जी हाँ, दक्षिण दिशा में मुंह करके उनकी पूजा पाठ करें। अब बात कर लेते हैं सेकंड वाला ऑप्शन अगर आपने चुना है सेकंड वाला ऑप्शन और आप जानना चाहते हैं कि आपके साथ कौन सी दिव्य शक्ति रहती है जो आपको मालामाल बनाएगी, आप माता रानी के बड़े भक्त हैं। जी हाँ, कुछ लोग हैं जो माता रानी के भक्त हैं, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो हनुमान जी के बहुत बड़े भक्त हैं और आप इतनी श्रद्धा से उनसे जो भी मांगते हैं, आप पूरे विश्वास के साथ मांगते हैं कि जो भी आपने मांगा है वो बिल्कुल आपको मिलेगा ही। इस तरह से आपकी भावना रहती है और आपको बता दें कि वो भी आपकी हर इच्छा पूरी करते हैं। जी हाँ, आपकी हर इच्छा पूरी करते हैं। जो आपके इष्ट हैं उनकी शक्ति आपके साथ होती है, कभी भी आप अकेले नहीं होते हैं। किसी भी मुसीबत के पहले ही आपको एहसास हो जाता है कि अब आपको सतर्क होना है, तो आप पहले ही सतर्क हो जाते हैं और बड़ी से बड़ी मुसीबतें भी कब निकल जाती हैं आपको पता नहीं चलता है। इस तरह से आपके ऊपर जो दिव्य शक्ति का हाथ बना हुआ है माता रानी का या तो फिर हनुमान जी का, जिसकी वजह से आपको जीवन में कोई कष्ट नहीं होता और आपकी हर इच्छा पूरी होती है। जी हाँ दोस्तों, बहुत पॉजिटिव रहते हैं आप, बहुत पूजा पाठ भी करते हैं और पूरी श्रद्धा और भक्ति से उनको ध्यान में रखते हैं, अपने मन में रखते हैं, तो इस तरह से आपको उनका आशीर्वाद भी मिल रहा है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। जय माता दी, जय श्री कृष्णा। अब बात कर लेते हैं थर्ड वाला ऑप्शन। अगर आपने चुना है थर्ड वाला ऑप्शन और आप जानना चाहते हैं कि आपके ऊपर कौन सी दिव्य शक्ति है जो आपको मालामाल बनाएगी, जो आपको बहुत सारा धन दौलत रुपया पैसा देगी, तो ऐसी कौन सी शक्ति है आपको बता दें हाँ कि आप भगवान श्री कृष्ण के बड़े भक्त लगते हैं। जी हाँ, और कुछ लोग हैं जो महादेव के भी भक्त हैं, महाकाल के भक्त हैं। तो दोस्तों, अगर आप महाकाल के भक्त हैं या भगवान श्री कृष्ण को जिसे भी मानते हैं, आपके जो भी इष्ट हैं, उनका आशीर्वाद आपके साथ है। वो जानते हैं कि आपका दिल बहुत साफ है, आप बहुत मासूम हैं, बहुत निर्मल हृदय है आपका। आप कभी किसी को धोखा नहीं देते, अपने फ़ायदे के लिए किसी और के साथ छल कभी नहीं करते। तो भगवान भी उसी को पसंद करते हैं जो पूरी ईमानदारी रखे, जो सच्चे हृदय से उनको याद करे। जी हाँ, भगवान जिसे भी आप मानते, जो भी आपके इष्ट हैं वो आपको बहुत आशीर्वाद देते हैं। आप पूरा दान पुण्य करते रहें, जो भी आपसे बन पड़े, साथ ही अपने काम पर पूरा ध्यान लगाएं परिश्रम करें। किसी और की बेकार की बातों में फंसने की ज़रूरत नहीं है। भगवान का आशीर्वाद कुछ ऐसा आपके ऊपर बन रहा है कि आपका आने वाला समय बहुत पॉजिटिव रहने वाला है। जी हाँ, बहुत पॉजिटिव रहने वाला है। वो अपना आशीर्वाद आपको दे रहे हैं, ईश्वर आपको आशीर्वाद दे रहे हैं और आपको बस उनको ध्यान में रख के ही कोई काम करना है। आपके सारे काम बनेंगे, कोई भी काम आपका अधूरा नहीं रहेगा। आपके मन की हर इच्छा वो पूरी ज़रूर करेंगे और आपको मालामाल भी बनाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आप जितना भी दान पुण्य कर सकते हैं आपके सामर्थ्य के हिसाब से आप दान पुण्य करें, दूसरों की मदद करें और फिर आप देखेंगे कि आपके जो ईश्वर हैं वो कितना आपको बदले में देते हैं। जी हाँ, अगर आप उन्हें एक रुपया देते हैं, दान करते हैं तो आपको सौ गुना होकर वो वापस मिलता है। आपका लोक तो ठीक है, पर लोक भी सही करते हैं आपके इष्ट। तो इस तरह से आपके साथ उनका आशीर्वाद बना हुआ है। हम देख रहे हैं टैरो कार्ड यही बता रहे हैं कि बहुत अच्छा समय है, आपको भाग्य में सब कुछ मिलेगा, धन दौलत रुपया पैसा, अपनों का साथ, और भी आप जीवन में जो भी सपने देखते हैं वो सब भी पूरे होंगे। बस आपको यही करना है जो आप कर रहे हैं, पॉजिटिव रहना है, उनका ध्यान करना है और अपने लिए भी ईश्वर से यही मांगना है कि हमेशा आप सही रास्ते पर चलें, आपका मार्गदर्शन करें, उनसे ही प्रार्थना करें, आपके मन की सारी इच्छाएं वो ज़रूर पूरी करेंगे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। जय माता दी, जय श्री कृष्णा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके, लाइक करके, शेयर करके हमें भी मोटिवेट कर सकते हैं और कमेंट बॉक्स में ग्रेटिट्यूड सेंड करें जिसे भी आप मानते हैं। जय माता दी लिखें, जय श्री कृष्णा लिखें, हर हर महादेव, जिसको भी आप मानते हैं। अपने।